हेलो फ्रेंट्स अगर आपके पास है Realme C33 मुवाईल और आपका मुवाईल करता है हैंग तो इस वीडियो को आप देखते रहे हैंग इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको दो सेटिंग बताऊंगा अगर आपने दोनों setting अपने मोबाईल में कर लिया तो दोस्तो मैं guarantee लेता हूँ आपका मोबाईल मरते दम तक दोस्तो हैंग नहीं करेगा बस जो जो step मैं आपको बता रहा हूँ वही आपको follow करना है तो पहले नमर पे दोस्तों आपको करना क्या होगा आप अपने मुवाइल की दोस्तों सेटिंग को ओपिन कर लिजे मुवाइल की सेटिंग ओपिन होने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है उसके बाद यहाँ पर about phone का दोस्तो option दिखाई देगा about phone के option पे आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर version का दोस्तो option दिखाई देगा जहाँ पर यह i button छपा हुआ इस पर आप click कर दीजे उसके बाद यहाँ पर build number का दोस्तो option दिखाई देगा system के option पे आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर developer option setting आपको एक देखने को मिल जाएगी तो इस setting पे आपको click करना है उसके बाद थोड़ा scroll down आपको करते करते नीचे आ जाना है यहाँ पर आपको जो है तीन option देखने को मिलेंगे चलिए मैं आपको उटा देता हूँ यहाँ पर दोस्तों देखे應該 window animation skill यहाँ पर आपको तीन skill मिलेंगे तो पहले वाले पर आप click कर दीजे इसको यहाँ से off कर दीजे उसके बाद दूसरे वाले पर click करिए इसको भी off कर दीजे उसके बाद तीसरे वाले पर क्लिक करिए इसको भी दोस्तो आफ कर दीजे तो friends ये जो है पहली setting हो चुकी है अब दोस्तो आपको बैक आजाना है बैक आजाने के बाद दोस्तो आपके मॉबाइल में यहाँ फाइल्स नाम से दोस्तो एक आप देखने को मिल जाएगी तो इस application को आपको open कर लेना है open होने के बाद इस तरह का interface होगा आपके सामने अब आपको थोड़ा scroll down करना है आप यहाँ पर दोस्तो देखें internal storage बता रहा है यानि देखिए हमारे मॉबाइल में दोस्तो 105 GB अभी internal storage खाली है अब मैं आपको यहाँ पर बताना क्या चाहिए रहा हूँ यह आप समझेए अगर आपके मॉबाइल की internal storage पूरी full है तो दोस्तो आप यहाँ से फालतू के कुछ video भी delete कर सकते हो फालतू की image भी delete कर सकते हो कुल मुलाकर यह बात है कि आप अपने मॉबाइल की internal storage 2-3 GB हमेशा खाली रखना और हमारे मॉबाइल में काफी ज़्यादा भी खाली है बाकि मैं आप से कह रहा हूँ अगर आपकी भरी हुई है तो आप जो है 2-3 GB हमेशा मॉबाइल को खाली रखना है तब ही दोस्तों आपका मॉबाइल जो है अच्छा performance कर पाएगा तो आई होब यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा अगर वीडियो समझ में आ गया है तो like से subscribe दोस्तों जरूर करें